कभी कभी हमें जीवन में अकेले लगने की आवश्यक्ता होती है। ये कहानी एक ऐसे लड़के की है, जो अपने लक्ष की और आगे बढ़ने के लिए अपनी अकेलापन को एक सुनहरा अफसर बनाता है। एक समय की बात है, एक छोटे से गाव में एक लगका रहता था। वो बहुत सपने देखता था और अपने लक्षियों की प्राप्ती के लिए प्रयास करने का निरंतर जुनून रखता था। परन्तु उसके पास ना कोई साती था, ना कोई गाइप करने वाला। उसके परिवार में भी उसकी सपनों को समझने वाला कोई नहीं था। इसलिए उसे लगता था कि वह केलेपन की जंजीरों में बंध है और उसके सपने अधूरे रहेंगे। फिर भी उसने निरंतर मिहन की और अपनी आतुरिश्वास्ती आवाज को बुलंद किया उसकी इच्छा शक्ती और संधर्श ने उसे सही दिशा में आगे बढ़ाने की शक्ती गी एक दिन उसे अपने गाउं के बाहर एक फुस्तकाले का पता चला वह आश्चारेचकित हुआ क्योंकि उसे पहले कभी ऐस की जगा नजर नहीं आई थी धीरे धीरे उसने उस फुस्तकाले के दर्वाजे पर कदम लगता वहां जाकर उसने देखा कि लोग फुस्तकों के बीच खोई रहते हैं और वहां की शांतिपूर्णता और ज्यान के वातावरं ने उसे संतुष्ट कर दिया अपनी उत्रिश् साथ उसका घ्यान बरता गया और वह अच्छे लेखकों और दर्शकों के साथ रिष्टे बनाने लगा इसी के साथ उसने लिखने का भी मन बना लिया उसने कई लेक लिखे जिसले से उसका एक लेक प्रकाशित हुआ और उसे अफसर मिला अपने लेक की आकोशल को दुनिया सुनेहना अफसर बनाने के लिए हमें संधर्श करना चाहिए हमारी सह्यमित्ता समर्पन और मेहनत हमें अपने लक्षयों की प्राप्ति की और आगे बढ़ा सकती है इसलिए कभी आप अकेले पर जाए तो हिम्मत ना हारे खुद को मजबूत करे और एक काम्यावी की मंजिन और एक की ऊपस्ति के लिए हमें संधर्व सकती है जैसा को मजबूत करना चाहिं।